ये Ficus Microcarpa है। ये भी इंडिया में बहुत ऑर्नामेंटल प्लांट के रूप में भी और bonsai के रूप में भी हर तरह से लोग इसको लगाते हैं और काफ़ी लोकप्रिय है और बहुत ही आसानी से उग जाता है, बहुत ही कम केयर की ज़रूरत है। ये bonsai का कास्केड स्टाइल है, ये बहुत ही यंग अभी है, इसका एज बहुत कम है, लेकिन कभी-कभी कहा जाता है कि कुछ नेचर भी काम कर देती है। ये हमारे यहाँ जस्ट इसमें समय के अभाव के कारण नेगलेक्ट पड़ा हुआ था एकदम, और कुछ दिन के बाद अचानक ध्यान आया, तब जा कर के इसको हम शेप देना चालू किए। ये कास्केड में काफ़ी मेरा फेवरेट है। अभी इसमें बहुत काम करने की ज़रूरत है। इसका टॉप में भी अभी कैनोपी जो है अभी और बनेगा, डेवलप करने की ज़रूरत है। और बॉटम में बॉटम में भी कुछ ब्रांचेस को अरेंज करने की, बॉटम में कुछ ब्रांच को और अरेंज करने की ज़रूरत है। एक दो ब्रांच को उसको ला करके फिर से उसको थोड़ा सा बेंड करेंगे, कर्व देंगे उसमें। तो ये काफ़ी इसका, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, तो बाकी स्टाइल में फॉर्मल इनफॉर्मल ये सब में देखा जाता है इसका ये थिकनेस उस तरह से, लेकिन कास्केड में ये उतना मायने नहीं रखता है कि ऊपर में कितना मोटा है, क्योंकि उसके अनुसार सिक्स टाइम्स इसका लेंथ नहीं रखा जा सकता है। तो ये जैसा देख रहे हैं कि काफ़ी पतला है यहाँ पर बेस में, करीब चार इंच है इसमें कह सकते हैं, लेकिन इसके जो नीचे गया हुआ है वो आप देख सकते हैं इसमें कि ये करीब करीब आपको टोटल नीचे से ऊपर तक साढ़े चार फीट है। आप इसको ये कर सकते हैं इसमें साढ़े चार फीट में आपको, तो ये काफ़ी अच्छा फ्यूचर में हम समझते हैं कि इसमें काम करने पर बहुत ही अच्छा कास्केड bonsai होगा। ये कास्केड में इसको इनफॉर्मल में है, जैसा कि इसका देख रहे हैं ट्रंक को टेढ़ा मेरा है, जिगजैग में ये शेप लिए हुए, और उसका टॉप भी उसी तरह से इस शेप लिए हुए है इसमें। तो अभी भी समय काफ़ी इसमें समय लगेगा पूरा अपने में आने में, लेकिन कुछ हद तक ब्रांच अरेंजमेंट हो गया है उसमें। और इसका बेस भी देखिए रूट के पास, और जो बेस है वो रूट फॉर्मेशन काफ़ी अच्छा है। ग्राउंड वर्क इसको जब एक के हिसाब से डिस्प्ले के हिसाब से उसमें और काम कर दिया जाएगा। तो कैसा लगा ये कास्केड आप लोग को, कृपया कमेंट करके बताएं कि और क्या-क्या इसमें सुधार किया जा सकता है। धन्यवाद।